दोस्तों, कई बार पुराने जख्म ताज़ा और हरे हो जाते हैं। कई बार हमारे पुराने समय में किए गए कुकृत्य हमारे आने वाले समय में, आने वाले भविष्य में उजागर हो जाते हैं। तो बड़ा दुख होता है और बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज की जो घटना है वो भी बड़ी ही अचंभित करने वाली है और यह घटना यह दर्शाती है कि अपराधी कितना भी जुर्म कर ले और कितना भी जुर्म करके उसको छुपा ले, लेकिन अंततः उसका पता ज़रूर लगता है। यहाँ पर आज की घटना में क्या होता है दोस्तों, उन्नीस सौ उनासी में कत्ल किया गया था और फिर 2023 में उस कातिल को गिरफ्तार किया जाता है, यानी कि तकरीबन 44 साल के बाद उस कातिल को पकड़ा जाता है। और कातिल बार-बार पुलिस से यही कह रहा होता है कि बस इतना बता दो कि मेरा पता कैसे चला तुम लोगों को। दोस्तों, इस कहानी की पूरी जानकारी यहाँ पर हम जानने वाले हैं, आखिर क्या हुआ था इस घटना के अंदर और पूरी सच्चाई यहाँ पर हम जानेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, यह घटना Rajasthan से शुरू होती है और Delhi में खत्म होती है। Delhi के अंदर एक दुकानदार है जो कि दुकानदारी किया करता है। वहीं पास में उसका घर है और घर की साइड में ही उसने दुकान खोली हुई है। तो वह दिन भर दुकानदारी किया करता है और जब दोपहरी हो जाती है तो दोपहर को उसके ग्राहक कम हो जाते हैं, तो वह आराम से वहीं पर पांव फैलाकर आराम कर लिया करता है, दुकान के अंदर ही सो जाया करता है। तो इसी तरह से 11 जुलाई 2023 को वह दुकानदार दोपहर को 2 बजे दुकान में आराम कर रहा था। तभी वहाँ पर तीन लोग आते हैं। तीन लोग जो कि सूट वूट में थे, यानी कि अमीरों जैसे दिख रहे थे, वह दुकान के सामने आकर खड़े हो जाते हैं। तो जो दुकानदार होता है वह समझता है कि आज तो सेठ लोग आए हैं मेरे पास और काफ़ी खरीदारी करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं था। वह तीनों लोग आकर के कहते हैं कि कालू, तुम्हें हमारे साथ चलना पड़ेगा। दोस्तों, कालू नाम उस दुकानदार का बहुत पुराना नाम था, जो उसने जब 18 साल का था तभी उसने कालू नाम को बदल दिया था। अब दुकानदार जैसे सुनता है कि यह मुझे मेरे पुराने नाम से क्यों पुकार रहे हैं, तो उसके बाद दोस्तों वह उसको घूरने लगते हैं और फिर बाद दोबारा कहते हैं कि तुम्हें हमारे साथ चलना पड़ेगा कालू। तो उसको उठा करके अपनी जिप्सी में बिठा लेते हैं और अपने साथ थाने लेकर पहुंचते हैं Rajasthan के अंदर। दोस्तों, वहां जाकर उसको पुलिस के सामने, जो बड़े अफसर होते हैं उनके सामने पेश कर दिया जाता है। तो बड़े अफसर उन पुलिसकर्मियों को शाबाशी देते हैं कि शाबाश, तुमने यह कारनामा करके दिखा दिया। दरअसल यह किस्सा क्या है दोस्तों, उन्नीस सौ उनासी में कालू नाम का एक लड़का होता है जो कि 18 साल का है। Rajasthan के एक छोटे से गांव में उसका घर है और उसने दूर, थोड़ा सा दूर शहर में अपनी दुकान खोल रखी है। तो दोस्तों, वह अपनी दुकान पर बैठा रहता है। घर में उसकी जो विधवा माँ होती है वह अकेली रहा करती है।
और उसकी शादी भी हो चुकी है बचपन में ही। उसकी पत्नी जो कि अभी उसके घर पर आई नहीं है, उसका गौना नहीं हुआ है। तो माँ बेटे दोनों रहा करते हैं, बेटा दुकान पर जाया करता है। अब यहाँ पर उसको देख करके लोग हंसने लगते हैं। वह अपने दोस्तों के साथ गांव की पोखर में मछली वगैरह पकड़ने जाता, जब भी खेलता रहता तो लोग उसको देखकर एक तीखी नज़र से हंसने लगते हैं। अब वह देखता है कि ये लोग मुझे देखकर हंसते क्यों हैं। तो वह जब पता लगाता है तो उसको पता चलता है, एक बहुत बड़ा राज खुलता है कि एक शंकरलाल माली है जो कि जब कालू दुकान पर चला जाया करता है तो पीछे से उसके घर आता है और उसकी माँ के साथ वह संबंध बनाया करता है। और इसी बात को गांव वाले जानते हैं और इसी बात को लेकर के वह कालू को जब देखते हैं तो उसकी तरफ देखकर हंसा करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, उसको पता लग जाता है कि यह जो शंकरलाल माली है यह उसकी माँ के साथ संबंध अवैध संबंधों में है। तो कालू को बड़ा गुस्सा आता है। कालू अपने दो दोस्तों से बात करता है और उनको बताता है कि ऐसा ऐसा हो रहा है, लोग मुझे देखकर हंसते हैं। तो वह दोनों दोस्त उसका साथ देते हैं और उसके बाद दोनों दोस्त कहते हैं कि हम किसी को मारेंगे नहीं, लेकिन हम निगरानी पर बैठे रहेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों कालू उनको अपने साथ लेता है और फिर कालू उस माली की छानबीन करने लगता है कि ये कहाँ जाता है, कहाँ से आता है, कितने बजे कहाँ जाता है, और ये सारी चीज़ वह पता कर लेते हैं। जो कालू होता है अपने दोस्तों की मदद से पता कर लेता है। उसके बाद एक दिन खेतों में, खेतों के रास्ते यहाँ से माली आने वाला है, तो कालू खेतों की दगरी में चाकू लेकर बैठ जाता है। उसके जो दोस्त होते हैं वह दूर दूर खेतों पर खड़े थे और वह इशारा कर देते हैं कि यहाँ पर माली आ रहा है। उसके बाद दोस्तों जो कालू होता चाकू लेकर बैठा हुआ था, जैसे माली वहाँ से गुजरता है तो वह माली के ऊपर चाकुओं से वार कर देता है। चाकुओं से जैसे उस शंकरलाल माली के ऊपर वार किया जाता है तो पूरी तरह से लहूलुहान हो जाता है और वहाँ से कालू फरार हो जाता है। गांव के लोग जो खेतों में लगे हुए थे वह भाग कर के आते हैं और शंकरलाल माली को उठा करके हॉस्पिटल ले जाते हैं, जबकि उन्नीस सौ नवासी में हॉस्पिटल गांव से बहुत दूर दूर रहा करते थे, लेकिन उसको जैसे तैसे हॉस्पिटल पहुंचा दिया जाता है। उसके बाद दोस्तों डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करने लगता है और फिर पुलिस के पास फ़ोन भी कर देता है। पुलिस वहां पर पहुंचती है और पुलिस आकर पूछती है कि तुम्हें, तुम्हें किसने मारा। जो वह माली होता है, माली कहता है कि मेरे ऊपर मेरे पड़ोस के गांव के कालू नाम के लड़के ने, जो कि अठारह साल का है, उसने मेरे ऊपर वार किया है चाकुओं से। पुलिस यह भी पूछती है कि क्यों मारा है तुम्हें, तो वह बताता है कि मुझे ये बात का पता नहीं क्यों मारा है। जबकि शंकरलाल माली को पता था कि वह उसकी माँ के साथ अवैध संबंधों में था, तो उस लड़के को पता लग गया होगा, लेकिन वह पुलिस के सामने नहीं बताता है। अब यहाँ पर पुलिस कालू के घर जाती है, लेकिन कालू के घर से कालू भी फरार, उसकी माँ भी फरार, और दो दिन के बाद उस माली की मौत हो जाती है, लेकिन वह बयान दे चुका था।
माली की मौत हो जाती है, कालू फरार हो जाता है। कालू की माँ अपने मायके में चली जाती है, लेकिन कालू की माँ से पूछताछ की जाती है पुलिस के द्वारा तो वह यही कहती है कि मुझे नहीं पता वह कहाँ फरार हो गया। उसके बाद यह मामला ठंडे बस्ते में पड़ जाता है, क्योंकि कालू पुलिस को कहीं मिलता ही नहीं है। अब कालू की फ़ाइल पर धूल जमने लगती है और उसको अलमारी में डाल दिया जाता है और फिर उसको कभी नहीं खोला जाता है। तकरीबन चवालीस साल गुजर जाते हैं। चवालीस साल बाद सहदेव सिंह नाम के पुलिस अफसर की उस थाने में ट्रांसफ़र होती है और पोस्टिंग होती है। वह वहाँ पर आता है और वह कहता है कि पुरानी फाइलों को लाओ। तो दस पुरानी फाइलें होती हैं, जिनमें से एक फ़ाइल उस कालू की भी थी। उसको जब वह अफसर खोलता है तो कहता है कि इस केस की हमें अच्छी तरह से छानबीन करनी है और वह पुलिस की टीम गठित करता है। और टीम गठित करने के बाद अब पुलिस को काम पर लगा देता है। दोस्तों, कालू के घर वालों के पास पुलिस जाती है, लेकिन वहाँ पर फिर भी कोई नहीं मिलता है, क्योंकि माँ थी, वह मायके में रहने लगी थी। अब यहाँ पर कालू का एक दोस्त मिलता है गाँव के अंदर, और कालू का दोस्त बताता है कि कालू अपनी पत्नी को लेने के लिए अपने मामा वाले गाँव में गया था और मुझे पता था इस मामले में वह बड़ा हो चुका है और वह अपनी पत्नी को लेकर गया है चवालीस साल के बाद। कालू की जो पत्नी थी जिसका गौना नहीं हुआ था, उसने अपना वह घर छोड़ा नहीं था, वह अपनी सास के साथ ही रहा करती थी और सास के मायके में चली गई थी। अब पुलिस को एक बहुत ही उम्मीद की किरण यहाँ पर नजर आ जाती है। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, पुलिस कालू के रिश्तेदारों और दोस्तों के फ़ोन नंबरों की कॉल डिटेल्स वगैरह चेक करने लगती है। तो यहाँ पर जब कॉल डिटेल्स चेक की जाती है तो एक सुरेश नाम का व्यक्ति होता है, वह संदिग्ध हालत में पुलिस को वह लगता है, यानी कि उसके ऊपर शक होता है कि यह इस सुरेश नाम के व्यक्ति से बात करते हैं जो कि Delhi के महिपालपुर के मकान नंबर 270 में रहने वाला है। तो यह सारी जानकारी अब पुलिस लेना चाहती है और पुलिस को पूरा शक हो जाता है कि यह सुरेश कालू ही है, यह नाम बदल करके Delhi के अंदर रहता है। पुलिस Delhi पहुंचती है महिपालपुर के मकान नंबर 270 गली नंबर 9 में। वहां जाकर उसका एड्रेस मिलता है तो घर के मकान के नीचे ही साइड में उसने दुकान खोली हुई थी, वहां पर आराम कर रहा था। पुलिस जाकर उसको पहचान लेती है, पुराना फोटो देखती है और वह जवान हो चुका था, बुजुर्ग होने जा रहा था। उसका फोटो देख करके पुलिस उसको पहचान लेती है और जाते ही सीधा कहती है कि कालू, तुम्हें हमारे साथ चलना होगा। कालू एकदम से परेशान हो जाता क्योंकि वहां पर उसका नाम सुरेश हो चुका था, क्योंकि 44 साल के बाद उसकी उम्र भी बासठ तिरसठ साल हो चुकी थी, बुजुर्ग हो चुका था। अब दोस्तों यहाँ पर वह परेशान हो जाता है कि इनको मेरा नाम पता कैसे मालूम हुआ।
पुलिस उसको पकड़कर Rajasthan थाने में पेश करती है। वहाँ जाकर बार बार यह कह रहा होता है कि तुम्हें मेरा पता कैसे लग गया, मैंने तो इतनी तगड़ी तरह से जवा जाल बिछाया था, लेकिन तुम्हें मेरा पता कैसे लग गया। तो दोस्तों बार बार यही पूछ रहा होता है। तो पुलिस के जो हाथ होते हैं बहुत लंबे होते हैं, न जाने कब कैसे कहाँ किसी को खोजबीन किसी की कर दे इसका पता भी नहीं होता है। जुर्म करके लोग छुपना चाहते हैं लेकिन पुलिस नहीं छुपने देती है और कहीं ना कहीं से ढूंढ निकालती है। कई बार ऐसे किस्से होते हैं। एक किस्सा मैंने सुनाया था, एक साधु बन गया था कत्ल करके बरसाने की कुंज कुटी में, और वहीं से उसको पकड़ लिया गया था। तो दोस्तों इस तरह से कत्ल करने के बाद जो लोग ये समझते हैं कि हमें कोई पकड़ नहीं सकता, यह उसकी उनकी गलतफहमी होती है, क्योंकि कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं, एक ना एक दिन वह कानून के नीचे आ ही जाते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी सच्ची घटना के ऊपर। तब तक आप खुश रहें, सावधान रहें, रिश्तों की अहमियत को समझें, कभी भी ऐसा कोई जुर्म ना करें जिससे कि ज़िंदगी तबाह हो जाए। जय हिंद, जय भारत।